क्या आपने अपने जिवन में कभी ये महसूस किया है कि आपका जिवन कुछ महने बहुत ये अस्मूदली चलता है आपके जितने भी फाइनेंसियल्स प्रॉब्लम थी वो सबकुछ दूर हो जाती है सबकुछ अस्टेवल रहता है आपके रिलेशन्स बैटर रहते हैं और वा आपके पास पैसों की तंगी, तनाओ, फैमिली रिलेशन्शिप की समझ्या इस तरह ना जाने कितने नाकरात्म कटना है आपके जीवन को घेर लेती है जिसका परिनाम सवरुब आप और अधिक नाकरात्मकता में जाने लगते हैं आप इस सिचुएशन से गुजरी नहीं प नेविल गोडाड बार-बार कहते हैं कि बिल्कुल ऐसा पॉसिबल है लेकिन ये पॉसिविलिटीज लाने से पहले हमें अपने भीतर की दुनिया को समझना होगा, हमें अपने आपको समझना होगा, क्योंकि अबन्नस पाना, सम्रिद्धी पाना हमारा जन्मसिद अतिकार है हम इसे आकर्षित नहीं कर रहे हैं, बल्कि ये हमारे पास मौजूद है, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि इसे हमें समझना होगा, हमें अपने भीतर की दुनिया को ठीक करना होगा, क्योंकि कहीं न कहीं हमारे कर्म हमारे भीतर की दुनिया से जुड़ा हुआ है अजर हम अपने भीतर की दुनिया को समझ लेते हैं, अपने थौट्स को अपने विचारों को पहचान लेते हैं, तो हम अपने अनकारात्म कर्मों के परभाव को भी कम कर पाएंगी, ये बिल्कुल पॉसिबल है, आज की इस वीडियो में हम मैनिफेस्टेशन के वर्ल्ड मे यानि की अभिवैक्ति की दुनिया में गहराई से उतर रहे हैं, और पैसे या जीवन में आपके इच्छा नुसर किसी भी चीज को प्रकट करने के लिए, नेविल गौडाड के सबसे शक्तिसाली विज्वलाइजेशन तकनिकों में से एक की खोज कर रहे हैं, इससे पहले ह हम ये जानते हैं, क्या कि नेविल गौडाड कौन थे, उसके बाद वीडियो के आंत में हम ये भी जानेंगे, कि वो कौन-कौन से तरीके है, जिसे अधर हमने अपनाया, तो हम भी अपने जीवन को, अपने वर्स के सभी महनों को, सभी चीजों के अबंडनस के साथ भर दें मतलब हर महने हमें पैसो की कमी नहीं होगी। थीक से सुरू करते हैं, यहाँ पर आपके दिमाग में एक प्रसन आता होगा, कि आखिर नेविल गोडाड की ये तकनीक इतनी परभावी क्यों है, नेविल का मानना था कि कलपना वास्तिविक्ता का निर्मान करती है, उन्होंने सिखाया कि अपने वांचित परिनामों के अ पर आधारित है कि हमारा आउजेतन मन, यानि कि हमारा सबकॉंसियस माइंड आव विश्वसनिय रूप से शक्ति साली है, और हमारे विचारों और विश्वासों के आधार पर हमारे अनुभावों को आकार दे सकता है, इसलिए हम अपनी आंतरिक दुनिया को बदल कर, हम दुलंत मांसिक तस्वीर बनाने के बारे में है, और हाँ सबसे महतपूर्ण बाद उन भावनाओं को महसूस करना, जो आप महसूस करेंगे, यही कि वह इच्छा पहले सही पूरी हो गई है, नेविल कहते हैं कि अधर आप अपने जिवन में इच्छा या पैसे, या कोई भ इल्में आप आसानी से अबंडन्स को पाएंगे, परचूरता को पाएंगे, बस इन प्रोसेस को ठीक से समझे और अपने जिवन में आज से ही इस्तेमाल करें, क्योंकि इनके रिजर्ट्स बहुत ही अच्छे हैं, इस प्रोसेस का इस्तेमाल करके बहुत से लोगों ने अप आप क्या चाहते हैं, या अधिक पैसे, नई नौकरी, प्यार भरा रिष्टा, बहतर स्वास्ति या कुछ और जो आप चाहते हैं, या आपके लायप में कुछ भी अबंडन्स हो सकता है, जितना संभव हो उस विसे से जुड़े रहे उधारन के लिए, यदि आप अधिक ध रुपे आपको तै करना होगा, कि मुझे हर मंत 2,00,00, रुपे चाहिए, सबसे पहले आपको exact amount की इच्छा रखने होगी, ऐसा नहीं आपको सोचना है, कि आप अधिक पैसे कमाना चाहते हैं, आपको exact amount के बारे में सोचना है, कि आप आखिर कितने पैसे कमाना चाहते हैं, एक बार जब आपने अपने desired amount को परिभासित कर लिया है, तो उसे आपको कागज या copy में लिख लेना है, क्योंकि आपके द्वारा यहीं लिखने की activity आपके दिमाग में इसे ठोस बनाने में मदद करता है, और आपको ये ध्यान केंदरित करने के लिए एक अस्पष्ट एक ऐसे दिरिष्ट की कल्पना करे, जिसका अर्थ ये है, कि आपकी इच्छा पहले से ही पूरी हो चुकी है, तो कल्पना करे कि आपके पास उतना ही धन है, जितना आप चाहते हैं, अगर आप दो लाख रुपे मेहने कमाना चाहते हैं, तो कल्पना करे कि आप उस amount को कमा रहे हैं, वो पैसे आपकी हाथ में हैं, दो लाख के नोटों की गड़ी आपके पास है, पैसों की उस वजन को महसूस करे, पैसों की करकड़हाट को महसूस करे, अपने हाथों में बिलो की बनावाट या सिक्कों के वजन को महसूस करे, अपने आपको ऐसी इस्तिती में चि जी रहे हैं यह आपको इमोशनली जीना होगा यह आपको मैंटली जीना होगा मतलब यह आपको विजुलाइजेशन में जीना होगा भले ही वो आपके लिए रियल ना हो लेकिन आपको विजुलाइजेशन में इसे रियल तरीके से जीना होगा ताकि आपका सबकॉंसियस माइ के थुरू एक clear directions देना है यहाँ पर मुख्य बात यही है कि द्रिश्च को यानि की images को scene को यथा संभव विस्तिरित और यथार्त वादी बनाया जाए जितना detailed और realistic हो सके जितना possible हो सके उसे उस तरह का बनाया जाए आप इस द्रिश्च में क्या देखते हैं क्या सुंगते है क्या सुंते हैं चक्ते हैं और क्या महसूस करते हैं इसमें आप अपने सभी इंद्रियों को स्तनलगन करें आपका visualization जितना vivid और life-like होगा याने कि जितना real और सजीव होगा वा उतना ही अधिक शक्तिसाली होगा Step 3. Feel the emotions भावनाओं को महसूस करें या Step बहुत इमातपूर्ण है जैसे ही आप अपने वानचित परिनाम के कल्पना करते हैं उन भावनाओं पर ध्यान केंद्रित करें जो आप महसूस करेंगे यदि आपकी इच्छा पहले से पूरी हो गई है तो खुसी, किर्तग्यता, उस सहा और राहत महसूस करें जैसे कि या अभी हो रहा है ये भावनाओं आपकी अभिव्यक्ति के पीछे प्रेरक्षक्ती है मतलब आपके ये emotions, manifestation के पीछे एक driving force की तरह काम करता है जो लगातार पीछे से manifestation को धक्का दे रहा है ताकि आपका manifestation जर्मी बहुत ही तेजी से चल सक आप अपने आउचेतन मन के साथ उतने ही अधिक परभावी धन से समवाद करेंगे और जितना अधिक आप अपने subconscious mind के साथ communicate कर पा रहा है उतना ही अधिक आपका subconscious mind आपके अनुसार चल रहा है तो वित्य सोतंतरता पाने का उस्साह महसूस करें वो excitement को वो financial freedom को आपको उसी की कलपना करें जो आप हमेशा से चाहते थे इन भावनाओं को अपने उपर हावी होने दे क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि जब भी हम कुछ भी चीज पाने का सोचते हैं या बहुत अधिक पैसे कमाने का सोचते हैं तो उसी सोचने के दौरान उसी अंतराल में हम negative सो पाती है क्योंकि उहां पर हमारी नाकरात्मक भावनाय औरोधक का काम करती है इसलिए उस वक्त आपको बिल्कुल भी नाकरात्मक नहीं सोचना है जब आप खुसी करज चुकाने की राहत महसूस कर रहे हैं पैसे कमाने की खुसी महसूस कर रहे हैं तो उस वक्त अपनी emotions को अपने उपर पूरी तरह से हावी होने दे और खुद को पूरी तरह से उस अनुभव में डुबो दे तभी आप अपने जवन में एक चमतकार को देखेंगे कंसिस्टेंसी इस की यह बहुत महत पूर्ण है कि आप अपने प्रोसेस में कितने कंसिस्टेंट है इस visualization टेकनिक को रात्री कालिन अभ्यास बनाएं सोने से ठीक पहले अपने desired result की कल्कना करे और उससे जुड़ी भावनाओं को महसूस करने में कुछ मिनिट बिताए सोने से पहले उनिंदपन की इस्तिती आदर्स होती है क्योंकि इस समय आपका उचेतन मन सबसे अधिक ग्रहनशील होता है Step 5 और Last Process Trust the Process प्रक्रिया पर भरोसा रखे अंत में नेविल गोडाड यही कहना चाहते है कि इस manifestation जरनी की प्रक्रिया पर भरोसा रखे और किसी भी संद्य या चिंता को छोड़ दे भरोसा रखे कि आपकी इच्छा आपके पास आ रही है कैसे और कब इसके बारे में सोचने से बचे क्योंकि यह पूरा और पूरा ब्रह्मान का काम है आपके subconscious mind का काम है जिस तरह आप इतर के दुनिया को बनाते हैं मतलब जिस तरह आप अपने subconscious mind को बनाते हैं आपके बाहर के दुनिया भी वैसे ही बनती चली जाती है जैसे आप अपने subconscious mind को instructions देते हैं यह subconscious mind इस ब्रह्मान से connect करके आपको हर वो possibilities ला कर देता है जिसके आप वास्तविक हगदार है इसलिए आपके जिवन में कैसे होगा, कब होगा इसके बारे में मत सोचे क्योंकि कहीं न कहीं ये आपके बीतर negative energy को vibrate करती है negative energy को influence करती है बस साकारात्मक और अपेक्षित द्रिष्टिकोन बनाये रखने पर त्यान केंद्रित करे और अपना visualization अभ्याज चारी रखे नेविल गोडाड के ये quotes Bible में बहुत ही भ्यमस है नेविल गोडाड कहते थे when you pray, believe that you have received it and it will be yours जब आप प्रात्ना करते हैं तो विश्वास करें कि आपने इसे प्राप्त कर लिया है और यहाँ आपका हो जाएगा यहाँ उनकी सिच्छा का सार है विश्वास करें और महसूस करें जैसे कि आपकी इच्छा पहले से भी पूरी हो चुकी है और यहाँ आपके जीवन में परकट होगी नेविल गोडार बार बार कहते हैं कि सक्सेस्फुल मैनिफेस्टेशन की चाबी यही है कि आप इसमें कितने परसिस्टेंट है कितने द्रिड़ता के साथ और कितने जन्यून बिलीफ्स के साथ इसे अपने जीवन में अपना रहा है इस तकनिक का नियमित रूप से अभ्यास करे और देखे कि आपकी इच्छाये आपके जीवन में कैसे परकट होने लगती है आप अपने जीवन में जो कुछ भी चाहते हैं जो भी इच्छा आपकी है वह बहुत या आसान तरीके से आपके जीवन में पूरे होते रहेंगे जो कि आपके जीवन में एक नई दिशा देने का काम करते रहेंगे दोस्तो वीडियो कैसे लगे कमेंट जरू कीजिएका क्या पता आपका एक कमेंट किसी का जीवन बदल दे और इसी तरह की वीडियोज पाने के लिए चेनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरू दबाईएगा ताकि आप में रहाने वाले हर वीडियो के नॉटिफिकेशन्स आसानी से पास सके धन्युवाद